हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं तीन ऐसे hacks लेके आई हूँ जो कि बहुत ही इजी हैं और बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि मेरे वो तीन hacks कौन-कौन से हैं और किस काम में आ सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, पहला मेरा ये है कि ना, यहाँ पे मेरे पास जो है पाइप पड़े हुए थे और थोड़े से हैं रस्सी, तो ये सब फालतू पड़े हुए थे, तो मैंने सोचा चलो इसका यूज ही कर ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं क्या करूँगी, जो पाइप में इस रस्सी को डाल दूँगी और डालने के बाद लगा लूँगी नीचे के साइड गांठ। तो इस तरह से दोनों छोर पकड़ने के बाद मैं लगा लूँगी गांठ कुछ इस तरीके से। गांठ लगाने के बाद मैं कैंची की हेल्प से इसको काट लूँगी जितना बड़ा मुझे ये चाहिए। तो बस मैं इसको काट लेती हूँ। काटने के बाद देखो मैंने यहाँ पे लगा लिया हुआ है गांठ, और गांठ लगाने के बाद इसी तरह से मैं छोटी वाली पाइप को ऊपर रखूँगी और बड़े वाले पाइप को नीचे। तो दोनों को एक जैसा बनाने के बाद इसको मैं कहीं भी हैंग कर सकती हूँ। कुछ इस तरीके से हैंग करने के बाद जितने भी सारे कपड़े रहते हैं सारे के सारे एक जगह एडजस्ट हो जाते हैं। तो ये मेरे पास पाइप की थी तो मैंने पाइप का भी बनाया हुआ है और अभी मैं अगला वाला दिखा रही हूँ। ये देखिए जो मैंने अभी बनाया, तो इसमें जो है हमारे बहुत सारे कपड़े जो हैं इकट्ठे हो गए हैं, नहीं तो बहुत सारे कपड़े फैले थे। तो इस तरह से आप पड़ी हुई पाइप और रस्सी को यूज कर सकते हैं। और ये आइडिया हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ है और आप चाहे तो इसको अलमीरा में भी हैंग कर सकते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए hacks नंबर टू की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दूसरा हमारे क्या है ना, जो हमारे बच्चों के पास छोटी-छोटी पेंसिल बहुत हो रहती हैं, तो वो क्या होता है ना कि पेंसिल हम उसे फेंक देते हैं क्योंकि वो लिखते नहीं बनता है, कुछ इस तरीके से हम लिख नहीं पाते हैं, तो वो क्या होता है ना, ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हाथ में लेने के बाद बिल्कुल भी पेंसिल जो है हाथ में नहीं आ रही है। तो इस तरह से बहुत सारी पेंसिलें इकट्ठी हो जाती हैं और उसे फेंकना ही पड़ता है। तो इसके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, आपका कोई भी पेन या स्केच पेन जो भी खाली हुआ हो आप उसमें ऐसे इस तरह से ज्वाइन कर लीजिए और ये बड़ी हो जाएगी तो आप आसानी से कुछ भी लिख सकते हो बहुत आसानी से। तो ये बहुत ही परफेक्ट आइडिया है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बच्चों की जो छोटी-छोटी पेंसिल इधर उधर फेंके रहते हैं वो भी यूज में हो जाएगा और साथ ही साथ बच्चे खुशी से भी लिखेंगे क्योंकि उनके लिए नया आइडिया रहेगा। तो बहुत ही best ideas है, ट्राई ज़रूर करना।
मेरा तीसरा hacks कोलगेट को लेकर के है फ्रेंड्स। कोलगेट क्या होता है ना, हमारे दांतों को ही नहीं साफ़ करता है, इससे हम बहुत सारी चीज़ों को साफ़ कर सकते हैं। फ़िलहाल आज तो हम अपने स्विच बोर्ड को ही क्लीन कर दे रहे हैं। तो इस तरह से हम कोलगेट लेंगे और ब्रश की हेल्प से ना इसको हम पूरी तरह से फैलाने के बाद और इसको थोड़ी सी मेहनत करेंगे, थोड़ी सी रगड़ लेंगे ना, उसके बाद हमारे जितने भी बोर्ड हैं सारे के सारे चमक उठेंगे बिल्कुल नए जैसे। तो मैंने यहाँ पे कर लिया है। उसके बाद पोंछने के बाद ये देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है, तो बहुत बेस्ट तरीका है। और तीसरा है हमारे जो गैस गंदे हो जाते हैं फ्रेंड्स, और यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं क्या कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स मेरे पास ये ना स्क्रब है जो एक्सपायर हो गया था, तो इसे फेंकने से अच्छा है कि इसको यूज कर लिया जाए। तो मैं यहाँ पे जो गैस स्टोव है वहाँ पे और जो प्लेटफार्म है वहाँ पर भी सारे में इस तरह से अच्छे से फैला दूँगी। फैलाने के बाद मैं यहाँ पे लूँगी पेपर, और पेपर लेने के बाद ना बहुत अच्छे तरीके से रगड़ लूँगी। सारे में रगड़ने के बाद ना इसको मैं क्लीन करूँगी गैस, मतलब सूखे कॉटन गीले कपड़े करके मैं इसको पोंछूँगी। तो बहुत ही अच्छा सा ये साबित हुआ। तो मैंने सोचा यार ये तो बहुत बढ़िया आइडिया है। तो आप लोगों के पास अगर आपके स्क्रब वगैरह जो हैं वो मतलब एक्सपायर हो चुके हैं, आप इसको आसानी से यूज कर सकते हो, बिल्कुल भी चिकना नहीं रहता। ये देखिए हमारा गैस जो है ना स्टोव बहुत ज़्यादा क्लीन हो गया है, बहुत ही अच्छे तरह से क्लीन हुआ है और नीचे का प्लेटफार्म वगैरह सब कुछ। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा। तो प्लीज़ कमेंट।